Welcome back friends to the GS platform YouTube channel. दोस्तों आज हम लोग देख रहे हैं railway group D, police, SSC, bank, UPPSC परीक्षा के लिए करंट अफेयर का एक बहुत ही स्पेशल वीडियो। दोस्तों अगर आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको बहुत ही लाभ होगा। यकीन मानिए कि आप इस पूरा वीडियो देखिए, इसको बहुत ही अधिक आपको लाभ होगा। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे वर्ष 2017 से 18 तक की सभी चर्चित नियुक्तियां व व्यक्ति, जो भी चर्चित व्यक्ति और चर्चित नियुक्तियां हुई हैं उनको हम देख रहे हैं। दोस्तों इसी तरह का हमने एक वीडियो और बनाया है जो कि पुरस्कारों से रिलेटेड था, जो कि मैंने पोस्ट कर दिया था। आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट का नाम है करंट अफेयर कैप्सूल। दोस्तों उन वीडियो को आप देखना ना भूलें। दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना क्योंकि अंत में आपके लिए बहुत ही फायदे की बात बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों, वीडियो आप अंत तक जरूर देखिएगा प्लीज़, आपसे रिक्वेस्ट है। तो चलिए देखते हैं, पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, भारत के 21वें मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने? तो दोस्तों भारत के 21वें मुख्य चुनाव आयुक्त अचल कुमार ज्योति बने हैं। दोस्तों ये 6 जुलाई 2017 को इनको बनाया गया है, 2017 की ये बात है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। दोस्तों निर्वाचन के बारे में बात करें तो निर्वाचन के बारे में अनुच्छेद 324 से 329 के बीच में संविधान में वर्णन हुआ है। दोस्तों निर्वाचन आयोग की स्थापना 25 जनवरी सन 1950 को हुई थी, ध्यान रखेंगे इसको क्योंकि निर्वाचन से संबंधित ये जानकारी है तो मैंने आपको दे दी। और मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। दोस्तों उन्नीस सौ तिरानवे से पहले ये जो मुख्य निर्वाचन आयोग था वो एक सदस्य था, ठीक है, और उन्नीस सौ तिरानवे के बाद इसमें तीन सदस्य हो गए हैं। तो दोस्तों ये एक्स्ट्रा आपकी इन्फॉर्मेशन रही। आगे देखते हैं भारत के बाईसवें मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने? तो दोस्तों भारत के बाईसवें मुख्य चुनाव आयुक्त ओम प्रकाश रावत बने हैं, जिनको 23 जनवरी सन 2018 में बनाया गया है। दोस्तों मैंने एक ही टाइप के दो क्वेश्चन क्यों रखे? दोस्तों किसी भी तरह का क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसीलिए मैंने 2017 और 2018 के दोनों क्वेश्चन को यहाँ पर कवर कर दिया है। आगे देखते हैं क्वेश्चन, भारत के चवालीसवें मुख्य न्यायाधीश कौन बने? तो दोस्तों भारत के चवालीसवें मुख्य न्यायाधीश जगदीश सिंह खेर बने हैं। दोस्तों जगदीश सिंह खेर को 4 जनवरी 2017 को नियुक्त किया गया था। दोस्तों मुख्य न्यायाधीश के बारे में अगर हम बात करें तो इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है और अनुच्छेद 124 के तहत इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है और जिसकी सेवानिवृत्ति पैंसठ वर्ष की आयु में हो जाती है। और भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश हीरालाल जी कानिया थे। दोस्तों इसी तरह का एक और क्वेश्चन है, भारत के पैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश कौन बने? तो दोस्तों भारत के पैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश दीपक मिश्रा बने हैं। दो, दोस्तों दीपक मिश्रा जी को अट्ठाईस अगस्त 2017 में नियुक्त किया गया था, ठीक है, इनका 2017 का कार्यकाल है। तो देखो दोस्तों दोनों प्रकार के यहाँ पर क्वेश्चन मैंने आपके कवर कर दिए क्योंकि बहुत ही कम अंतराल में दोनों नियुक्तियां हो गई थी, इसलिए यहाँ पर मैंने दोनों को कवर कर दिया है। आगे देखते हैं हाल ही में भारत के राष्ट्रपति कौन बने? तो दोस्तों हाल ही में भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी बने हैं। दोस्तों अनुच्छेद बावन के अनुसार कहा गया है संविधान में कि भारत का राष्ट्रपति होगा और अनुच्छेद तिरपन के अनुसार कहा गया कि कार्यपालिका वो कार्यपालिका का प्रधान होता है, ठीक है, राष्ट्रपति। और अनुच्छेद चौवन में राष्ट्रपति के निर्वाचन के सदस्यों के बारे में बात की गई, जहाँ पर संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य और राज्य विधानसभा राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों की बात की गई है और अनुच्छेद पचपन में निर्वाचन की पद्धति की बात करी गई है, यानी कि उनका जो चुनाव है आनुपातिक समानुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय मत पद्धति के आधार पर, ये सब बातें भारत के राष्ट्रपति के बारे में हैं। ठीक है, ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। अनुच्छेद सत्तावन में कहा गया कि वो पुनः निर्वाचित हो सकते हैं, अट्ठावन में उनकी योग्यताओं का वर्णन है, उनसठ में वेतन की बात है, साठ में उनकी शपथ की बात है और अनुच्छेद इकसठ में उन पर महाभियोग की प्रक्रिया का वर्णन है। दोस्तों ये आपकी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन थी। आगे देखते हैं हाल ही में भारत के उपराष्ट्रपति कौन बने। तो दोस्तों हाल ही में भारत के उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू जी बने हैं। दोस्तों अनुच्छेद तिरसठ के अनुसार भारत का उपराष्ट्रपति होगा और अनुच्छेद चौंसठ के अनुसार जो उपराष्ट्रपति है वो राज्यसभा का सभापति होगा और अनुच्छेद पैंसठ के अनुसार राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में वो पूरा कार्यकाल उनका देखेगा। आगे देखते हैं अपना क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ के नए महासचिव कौन बने? तो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ के महान नए महासचिव एंटोनियो गुटेरस बने हैं। दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अक्टूबर सन 1945 को की गई थी, ये आपकी जानकारी है। और संयुक्त राष्ट्र संघ में जो पहले महासचिव थे वो ट्रिगवेली थे, ठीक है। और संयुक्त राष्ट्र संघ की जो महासभा होती है उसे इसकी लघु संसद कहा जाता है। वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र जो संघ है उसमें पांच स्थायी सदस्य हैं, अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन, ठीक है। आगे देखते हैं अपना क्वेश्चन, हाल ही में नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन बने? तो दोस्तों हाल ही में नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार को बनाया गया है। इन्होंने अरविंद पानागारिया का स्थान लिया था, 2017 की ये बात है। और नीति आयोग की स्थापना एक जनवरी सन 2015 को की गई थी। दोस्तों इसने योजना आयोग का स्थान लिया था, ठीक है। और नीति आयोग का जो फुल फॉर्म होता है national institution of for transforming India, ये आपका फुल फॉर्म है। आगे देखते हैं अपना क्वेश्चन, हाल ही में पंद्रह में वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन बने? तो दोस्तों हाल ही में पंद्रह में वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह बने हैं, ठीक है। एन के सिंह पंद्रह में वित्त आयोग के अध्यक्ष बने हैं। और दोस्तों वित्त आयोग की स्थापना बाईस नवंबर सन उन्नीस सौ इक्यावन को की गई थी। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पंद्रहवें वित्त आयोग का जो कार्यकाल है वो एक अप्रैल 2020 से इकतीस मार्च 2025 तक चलेगा। तो दोस्तों इस वीडियो का अपना अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एनसीसी के नए महानिदेशक कौन बने? तो दोस्तों एनसीसी के नए महानिदेशक बी एस सहरावत बने हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर बने हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हाल ही में चुनाव हुआ था तो वहां पर बीजेपी की भारी बहुमत से जीत हुई थी, तो वहां पर उनके मुख्यमंत्री बने हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, और गुजरात के नए मुख्यमंत्री कौन बने? तो दोस्तों गुजरात के नए मुख्यमंत्री हाल ही में विजय रूपाणी बने हैं और गुजरात में हाल ही में भाजपा ने सरकार सरकार बनाई है गुजरात, ठीक है। तो गुजरात की राजधानी गांधीनगर है। ये सब शॉर्ट इन्फॉर्मेशन है। आगे हम देखते हैं उत्तर प्रदेश के नए डीजीपी कौन बने? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश के नए डीजीपी ओपी सिंह बने हैं, ओम प्रकाश सिंह, ठीक, ध्यान रखेंगे इस चीज को। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, बिहार के नए राज्यपाल कौन बने? बिहार के नए राज्यपाल सत्यपाल मलिक बने हैं, ठीक है। दोस्तों बिहार की राजधानी पटना है, ठीक है। वहाँ की वर्तमान में जो मुख्यमंत्री है नीतीश कुमार है। आगे देखते हैं मध्य प्रदेश की नई राज्यपाल कौन बनी? तो दोस्तों हाल ही में मध्य प्रदेश की नई राज्यपाल आनंदीबेन पटेल बनी है, जो कि पहले गुजरात की मुख्यमंत्री भी रह चुकी हैं। दोस्तों मध्य प्रदेश की राजधानी इस समय भोपाल में और वहाँ की वर्तमान में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान है। आगे देखते हैं अपना क्वेश्चन, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों ये सभी, अगर आप पूरा वीडियो देखेंगे तो आप अंत में बिल्कुल कह उठाएंगे कि बहुत ही अच्छा वीडियो है। आगे देखते हैं, film and television institute of India के नए अध्यक्ष कौन बने? तो दोस्तों film and television institute of India के जो नए अध्यक्ष हैं वो बने अनुपम खेर। ठीक है, अनुपम खेर अभिनेता रह चुके हैं और वयोवृद्ध अभिनेता हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, ओबीसी के उपवर्गीकरण आयोग के अध्यक्ष कौन बनी? दोस्तों ओबीसी में भी कई जातियों का क्लासिफिकेशन होना है, तो उसके जो उपवर्गीकरण उपवर्गीकरण के लिए जो अध्यक्ष बनाई गई हैं वो हैं जी रोहिणी। ठीक है, जी रोहिणी को उनका अध्यक्ष बनाया गया है। आगे हम क्वेश्चन देखते हैं, अमेरिकी फेडरल रिजर्व बैंक के नए अध्यक्ष कौन बने? दोस्तों जिस प्रकार से भारत का जो सर्वोच्च बैंक है वो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, उसी प्रकार से अमेरिका का जो सर्वोच्च बैंक है वो है अमेरिकी फेडरल रिजर्व बैंक, और उसके जो अध्यक्ष हाल ही में बने हैं वो है जीरोम पॉवेल। ध्यान रखेंगे इसको। आगे देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में लगातार दूसरे कार्यकाल के लिए चुने जाने वाले भारतीय न्यायाधीश कौन बने? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में दलबीर भंडारी को लगातार दूसरे कार्यकाल के लिए चुन लिया गया है। ये भारत के लिए बहुत सम्मान की बात है दोस्तों। अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय जो न्यायालय है वो हैग है, हैग में है। हैग कहाँ पे? ये नीदरलैंड देश में है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसकी स्थापना सन 1946 में हुई थी और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में कुल न्यायाधीशों की संख्या 15 होती है, ठीक है, जिनका कार्यकाल 9 वर्ष का होता है। तो दोस्तों ये आपकी इन्फॉर्मेशन रही। आगे देखते हैं दोस्तों, मणिपुर की नई राज्यपाल कौन बनी? ठीक है, मणिपुर की नई राज्यपाल डॉक्टर नजमा हेपतुल्ला बनी है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है आपका, भारत के नए विदेश सचिव कौन बने? तो दोस्तों भारत के नए विदेश सचिव विजय गोखले बने हैं। आगे आपका क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय नौसेना की पहली महिला पायलट कौन बनी? तो दोस्तों भारतीय नौसेना की पहली महिला पायलट शुभांगी स्वरूप बनी है, ध्यान रखेंगे इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, हाल ही में फ्रांस के सबसे युवा राष्ट्रपति कौन बने? दोस्तों फ्रांस की राजधानी पेरिस है, जहां के सबसे युवा राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन बने हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, हाल ही में जिम्बाब्वे के नए राष्ट्रपति कौन बने? तो दोस्तों हाल ही में जिम्बाब्वे के नए राष्ट्रपति एमरसन मंगागवा बने हैं, ठीक है, और जिम्बाब्वे की राजधानी हरारे है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में केन्या के नए राष्ट्रपति कौन बने? तो दोस्तों हाल ही में केन्या के नए राष्ट्रपति उहुरू केन्याता बने हैं और केन्या की राजधानी नैरोबी है। दोस्तों ये जो भी राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री मैं आपको बता रहा हूँ, हाल ही के पिछले छः सात आठ महीने के अंदर जो भी घटनाएं घटित हुई हैं उसी से संबंधित है। आप ऐसा मत सोचना कि ये बहुत पुरानी करंट अफेयर, ऐसा नहीं है। पिछले छः से आठ महीने तक की ही जो भी इंफॉर्मेशन है मैं आपको यहाँ पर दे रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चिली के नए राष्ट्रपति कौन बने? तो दोस्तों हाल ही में चिली के नए राष्ट्रपति सेबेस्टियन पिनेरा बने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जर्मनी की लगातार चौथी चांसलर कौन बनी? तो दोस्तों हाल ही में जर्मनी की लगातार चौथी चांसलर एंजेला मर्केल बनी है और जर्मनी की राजधानी बर्लिन है, ठीक है। मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा जो चिली है, पिछले क्वेश्चन में जो चिली है उसकी राजधानी सेंटियागो है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, एनएसजी राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड जिसके नए महासचिव कौन बने हैं? तो दोस्तों एनएसजी के राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के नए महानिदेशक सुदीप लखटकिया बने हैं, ठीक है। सुदीप लखटकिया एनएसजी के नए महानिदेश महासचिव बने हैं, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न, भारत के नए खेल मंत्री कौन बने? तो भारत के नए खेल मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौर को बनाया गया। अगला प्रश्न आपका है, न्यूजीलैंड की नई प्रधानमंत्री कौन बनी है? तो जैसिंडा आर्डन जो कि महिला है, वहाँ की नई प्रधानमंत्री बनी है। न्यूजीलैंड की राजधानी वेलिंगटन है, जो कि ऑस्ट्रेलिया देश के दक्षिण में है। आगे देखते हैं, इजराइल के वर्तमान प्रधानमंत्री कौन है? तो दोस्तों इजराइल के वर्तमान प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हैं। दोस्तों ये इसलिए आपको बताया गया कि हाल ही में इजराइल के प्रधानमंत्री भारत में आए थे, आप जानती हैं, प्रधानमंत्री मोदी ने उनका बहुत स्वागत किया था, तो काफ़ी चीज़ें उस टाइम हुई थी, तो उसकी वजह से यहाँ पर मैंने आपको ये क्वेश्चन दे दिया है। आगे प्रश्न देखते हैं, लाइबेरिया के नए राष्ट्रपति कौन बने? तो दोस्तों लाइबेरिया के नए राष्ट्रपति जॉर्ज वेह बने हैं। और माली देश के नए प्रधानमंत्री कौन बने? तो सोमालियू मैगा माली देश के नए पीएम बने हैं। आगे देखते हैं, इंडियन वेस्टर्न नेवल कमांड के सेनाध्यक्ष कौन बने? तो Ajendra Bahadur Singh Indian western naval command के नए सेनाध्यक्ष बने हैं। नेवी की बात की जा रही है। आगे देखिए, आईसीसी के स्वतंत्र चेयरमैन हाल ही में कौन बने हैं? तो दोस्तों आईसीसी के नए चेयरमैन हाल ही में शशांक मनोहर को बनाया गया है। दोस्तों आईसीसी का मुख्यालय सन 2005 से दुबई में है। आगे देखते हैं, एसबीआई के नए अध्यक्ष कौन बने? दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष रजनीश कुमार बने हैं। दोस्तों एसबीआई का राष्ट्रीयकरण 1 जुलाई सन 1955 को किया गया था। आगे देखते हैं, सीबीआई के नए विशेष महानिदेशक या निदेशक कौन बने हैं? तो राकेश अस्थाना बने हैं। दोस्तों सीबीआई की स्थापना सन उन्नीस सौ तिरसठ को हुई थी। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, भारत में अमेरिकी या अमेरिका के नए राजदूत कौन बने? तो दोस्तों भारत में अमेरिका के नए राजदूत केनेथ जस्टर बने हैं। और यूनेस्को के ग्यारहवें महानिदेशक कौन बने? तो आंद्रे अजोले बने हैं, ठीक है। ये भी आपकी संयुक्त राष्ट्र संघ की एक संस्था संस्था है। और उसी प्रकार से डब्ल्यू एच ओ की नई उपमहानिदेशक कौन बनी? तो डॉक्टर स्वामी सौम्या स्वामीनाथन बनी है, ठीक, जो कि एम एस स्वामीनाथन की पुत्री हैं, ध्यान रखेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ। नेक्स्ट है आपका, देश की पहली किन्नर पुलिस कांस्टेबल कौन बनी? तो गंगा कुमारी बनी है, किन्नर आप जानते ही हैं। आगे देखते हैं, राष्ट्रीय डोपिंग निरोधी एजेंसी नाडा के नए प्रसिद्ध सदस्य कौन बने? तो भारतीय क्रिकेटर वीरेंद्र सहवाग को बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, देश की पहली दृष्टिहीन चिकित्सक कौन बनी? तो कृतिका पुरोहित देश की पहली दृष्टिहीन चिकित्सक बनी है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, विश्व के सबसे धनी व्यक्ति कौन बने? जेफ बेजोस, जो कि अमेजन कंपनी के संस्थापक हैं, वे हाल ही में विश्व के सबसे धनी व्यक्ति बने हैं। उन्होंने बिल गेट्स को पीछे छोड़ा है, जो कि माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक थे। आगे देखते हैं, हाल ही में मेघालय के नए मुख्यमंत्री कौन बने? कॉनराड संगमा। कॉनराड संगमा मेघालय के नए राष्ट्रपति बने, आप जानते हैं हाल ही में वहाँ पर चुनाव हुए। नेक्स्ट आपका हाल ही में त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री कौन बने? तो वहाँ के त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री विप्लव कुमार देव, जिसकी राजधानी अगरतला है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आर्मेनिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो आर्मेन सिरकिसियन बने हैं, ठीक है।
तो दोस्तों ये आपके बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, उम्मीद करता हूँ आप इनको तैयार कर लेंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, हाल ही में नागालैंड का मुख्यमंत्री किसे बनाया गया? तो दोस्तों नेफियू रियो को बनाया गया है। पूर्वोत्तर भारत में कुछ चुनाव हुए थे दो तीन राज्यों में, तो वही यहाँ पर दिए जा रहे हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, किन दो कैबिनेट मंत्रियों ने हाल ही में इस्तीफा दे दिया है? दोस्तों नरेंद्र मोदी की जो एनडीए सरकार है उसमें जो दो मंत्री थे अशोक गणपति राजू और वाई एस चौधरी ने इस्तीफा हाल ही में दे दिया है। अगला प्रश्न आपका है, नागरिक उड्डयन मंत्रालय का अस्थायी मंत्री किसे बनाया गया है? तो दोस्तों सुरेश प्रभु को बनाया गया है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, हाल ही में नेपाल का राष्ट्रपति किसे बनाया गया? तो दोस्तों विद्या देवी भंडारी को बनाया गया है। तो ये आपके काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। और इस वीडियो का एक अंतिम क्वेश्चन है, हाल ही में नेपाल के उपराष्ट्रपति कौन बने? तो नंद बहादुर पुना। तो दोस्तों मैं आपको अंत में बस यही बताना चाहूंगा कि इसी प्रकार की मैं आपको और वीडियो देने वाला हूँ। ये आपके लिए बहुत ही खुशखबरी की बात हो सकती है, क्योंकि मैं पुरस्कार से रिलेटेड एक वीडियो बना चुका हूं और ये आपकी जो वीडियो है चर्चित व्यक्तियों से रिलेटेड, नियुक्तियों से रिलेटेड है। और अगली वीडियो को आप इंतजार करिए, एक दो दिन में ही आपको खेल से संबंधित एक नई वीडियो मिल जाएगी, तो आप उसको जरूर देखिएगा, वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। और अंत में बस यही कहूँगा कि इस वीडियो की जो पीडीएफ लिंक है, पीडीएफ लिंक है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, जहाँ पर एक त्रिभुज टाइप का बना होगा, तो उसमें जाकर पीडीएफ लिंक पर क्लिक करके पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए। यही बात मैं आपको बताना चाहता था कि पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी और आपको इसी तरह की नई यूजफुल वीडियोस भी मिलती रहेंगी। तो उम्मीद करता हूं कि आप चैनल को सब्सक्राइब अभी जरूर कर लेंगे और बेल आइकन को भी प्रेस कर देंगे, जिससे कि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।